Hello guys, तो आज हम जानेंगे कैसे आप Photoshop की मदद से बहुत ही आसानी से दो मिनट में passport size photo बना सकते हैं अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर। तो गाइस, अगर आपके पास Photoshop नहीं है तो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कैसे आप फ्री में Photoshop डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, Photoshop से passport size photo बनाना बहुत ही आसान है। बस आप ये वीडियो को पूरा देखो, मैं गारंटी के साथ बता सकता हूँ आपको passport size photo बनाना बहुत ही आसानी से आ जाएगा। तो गाइस, पहले आप अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप पर Photoshop ऐप को ओपन करेंगे। उसके बाद आपको साइड में ओपन का ऑप्शन मिलेगा। अगर ना मिले तो आप ऊपर फाइल में क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं। ओपन बटन पे क्लिक करते ही आपके सामने आपका लैपटॉप का सारा फाइल ओपन हो जाएगा, जिसमें से आपको जो भी इमेज का passport size photo बनाना है उसमें आप क्लिक करेंगे और इमेज को ओपन करेंगे। जैसे कि मैं एक एग्जांपल इमेज अपना इमेज ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस, आपको ध्यान से मेरा कर्सर को फॉलो करना है, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो गाइस, सबसे पहला काम है आपको अपना इमेज को सही वेट एंड हाइट में क्रॉप करना होगा, जिसके लिए आप साइड में क्रॉप बटन पे क्लिक करेंगे इस जगह पर। उसके बाद आपको ऊपर weight and height resolution set कर लेना है। उसके बाद आप बाद आपको वेट में two point nine semi and height में थ्री पॉइंट नाइन सेमी रखकर साइड में आपको पिक्सल पर इंची सिलेक्ट करने के बाद three hundred D P I select करना है। सब कुछ सही से सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने माउस से इमेज को सही तरीके से क्रॉप कर लेना है। तो गाइस, क्रॉप करते वक्त आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि आपका इमेज का शोल्डर बिल्कुल बराबर रहे। तो गाइस, आप अपने हिसाब से इमेज को सही तरीके से क्रॉप कर लेंगे। उसके बाद एंटर बटन दबाएंगे, दबाते ही आपका इमेज क्रॉप हो जाएगा। उसके बाद आपको इमेज का बैकग्राउंड चेंज करना होगा, जिसके लिए अगर आपका बैकग्राउंड एक कलर का है तो आप वन क्लिक में ही चेंज कर सकते हैं, और अगर बहुत सारा कलर का है जैसा कि मेरा इमेज में है तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसे मैं दिखा रहा हूँ, फिर भी मैं आपको आसानी से कैसे रिमूव करना है वो दिखाऊंगा। तो गाइस, बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए आपको क्विक सिलेक्शन टूल लेना है, वो आपको इस जगह पर मिल जाएगा। क्विक सिलेक्शन टूल लेने के बाद आपको अपना इमेज का थोड़ा सा बड़ा करना है। ऐसे कंट्रोल प्लस दबा के आप इमेज को बड़ा कर सकते हैं। बड़ा करने के बाद आपको ऊपर प्लस का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद गाइस, आप नीचे इस तरह से अपना बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे। तो अगर आपका एक कलर का बैकग्राउंड है तो वन क्लिक में सिलेक्ट हो जाएगा, पर जैसे कि मेरे केस में मल्टी कलर बैकग्राउंड है तो मैं इसे मैं इसे अच्छी तरह से सिलेक्ट कर लूँगा। मैं फटाफट सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो जिस जिस जगह पर अनसिलेक्ट मतलब इमेज में भी सिलेक्ट हो गया है, उसके लिए आपको ऊपर माइनस का बटन मिलेगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे और अगर आपका इमेज में भी सिलेक्ट हो गया है तो उसे अनसिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए, ये पार्ट आपको सही से करना है और धीरे धीरे करना है तो आपका सही से सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों, सही से सिलेक्शन हो जाने के बाद आप अपने माउस से राइट बटन दबाएंगे और यहाँ फीदर को वन पिक्सल या टू पिक्सल सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको इस जगह पर बैकग्राउंड कलर में क्लिक करना है और आपको जो भी बैकग्राउंड कलर रखना है वो कलर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इस तरह से सिलेक्ट करने के बाद आप ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपको बैकग्राउंड चेंज करने के लिए बस कंट्रोल बटन दबा के बैक स्पेस दबाना है। तो कंट्रोल प्लस बैक बटन दबाते ही आपका बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। रिमूव होने हो जाने के बाद आपको माउस में राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ डी सिलेक्ट कर लेना है। बस आपका इमेज लगभग रेडी हो गया है। अगर आपको इमेज में ब्राइटनेस या कलर एडजस्ट करना है तो आप ऊपर इमेज पे क्लिक करेंगे। इमेज पे क्लिक करते ही आपको ऑटो कलर, ऑटो कॉन्ट्रास्ट और ऑटो टोन का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें से आप सिलेक्ट करके जो भी आपका इमेज को अच्छा लगेगा वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। गाइस एक कलर या ब्राइटनेस एडजस्ट करते वक्त आपसे कुछ भी गलती हो जाए तो बस आप कंट्रोल जेड बटन दबा देना, इससे आप एक स्टेप पीछे आ जाएंगे। तो ब्राइटनेस एडजस्ट करने के लिए आप इमेज पे क्लिक करके एडजस्टमेंट में क्लिक करेंगे तो आपको क्राफ्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप क्लिक करके अपना इमेज का इस तरह से ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप सही से सिलेक्ट करके ओके करेंगे तो आपका इमेज हो जाएगा रेडी। तो गाइस इमेज ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब आपको इस इमेज को ए फोर साइज़ के पेज में सजाना है, जिसके लिए आप ऊपर फाइल पे क्लिक करेंगे और न्यू टैब ओपन करेंगे, जिसमें आपको ए फोर साइज पेज ले लेना है। उसके बाद गाइस आप यहाँ तो गाइस पेज लेने के बाद इस तरह से आपको माउस पे क्लिक करके इमेज को ड्रॉप करना है ए फोर साइज के पेज में। ड्रॉप करने के बाद आप इमेज को कोने में सही से एडजस्ट कर देंगे। उसके बाद आप एडिट में जाएंगे और स्ट्रोक पे क्लिक करके दो पिक्सल ले लेंगे। इससे आपका इमेज में चारों ओर एक बॉर्डर आ जाएगा, जैसे कि देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। उसके बाद गाइस आप अपने इमेज पे कर्सर रख के अल्ट बटन दबा के माउस पे क्लिक करके इस तरह से साइड करेंगे तो आपका इमेज का डुप्लीकेट इमेज रेडी हो जाएगा। इस तरह से आप अपने पूरे पेज में इमेज सजा देंगे। तो गाइस सही से इमेज को पेज में सजा देने के बाद आपको ऊपर फाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद सेव एस का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे और इमेज को पी डी एफ फॉर्मेट में अपने डेस्कटॉप या किसी भी जगह पर सेव कर लेंगे। जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ। सेव करने के बाद मैं इमेज को ओपन करके दिखा देता हूँ कैसा इमेज बना है। तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से हमारा इमेज passport size में रेडी हो गया है। तो आप बस प्रिंट पे क्लिक करके इसे प्रिंट कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको अभी बता देता हूँ कैसे आप फ़ोटोशॉप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से फ़ोटोशॉप डाउनलोड करने जाएंगे या गूगल से फ़ोटोशॉप डाउनलोड करने जाएंगे तो आपको ख़रीदना पड़ेगा फ़ोटोशॉप को। तो अगर आपको फ्री में फ़ोटोशॉप चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मैं आपको फ़ोटोशॉप कैसे फ्री में मिलेगा सब कुछ बता दूंगा। वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि इससे कॉपीराइट आ जाता है।
तो गाइस मैं बेसिकली वेस्ट बंगाल से हूँ, तो मुझे Hindi बोलने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, तो अगर वीडियो में कुछ गलती हो गई हो बोलने में तो मुझे माफ़ कर देना प्लीज़। और गाइस अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी मदद हुआ है और कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.